पोला त्यौहार कब है? Pola festival date 2023। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। 2023 में पोला त्यौहार कब है? पोला फेस्टिवल डेट। पोला का त्यौहार भादो माह की अमावस्या को, जिसे पिठोरी अमावस्या भी कहते हैं, उस दिन मनाया जाता है। ये अगस्त सितंबर महीने में आता है। इस वर्ष 14 सितंबर को ये मनाया जाएगा। महाराष्ट्र में इस त्यौहार को बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। विशेष तौर पर विदर्भ क्षेत्र में इसकी बड़ी धूम रहती है। वहाँ ये त्यौहार दो दिनों तक मनाया जाता है। वहाँ बैल पोला को मोठा पोला कहते हैं एवं इसके दूसरे दिन को tanha pola कहा जाता है। पोला त्यौहार का नाम पोला क्यों पड़ा? विष्णु भगवान जब कान्हा के रूप में धरती पर आए थे, जिसे कृष्ण जन्माष्टमी के रूप से मनाया जाता है, तब जन्म से ही उनके कंस मामा उनकी जान के दुश्मन बने हुए थे। कान्हा जब छोटे थे और वासुदेव यशोदा के यहाँ रहते थे, तब कंस ने कई बार कई असुरों को उन्हें मारने भेजा था। एक बार कंस ने पोलासुर नामक असुर को भेजा था। इसे भी कृष्ण ने अपनी लीला के चलते मार दिया था और उसको अचंभित कर दिया था। वे दिन भादो माह की अमावस्या का दिन था। इस दिन से इसे पोला कहा जाता है। ये दिन बच्चों का दिन कहा जाता है। इस दिन बच्चों को विशेष प्यार लाड देते हैं। पोला त्यौहार क्यों मनाया जाता है? महत्व। पोला फेस्टिवल महत्व इन हिंदी। भारत जहाँ कृषि आय का मुख्य स्रोत है और ज़्यादातर किसानों की खेती के लिए बैलों का प्रयोग किया जाता है, इसीलिए किसान पशुओं की पूजा आराधना एवं उनको धन्यवाद देने के लिए ये त्यौहार को मनाते हैं। पोला त्यौहार मनाने का तरीका। पोला फेस्टिवल सेलिब्रेशन। पोला दो तरह से मनाया जाता है, बड़ा पोला एवं छोटा पोला। बड़ा पोला में बैल को सजाकर उसकी पूजा की जाती है, जबकि छोटा पोला में बच्चे खिलौने के बैल या घोड़े को मोहल्ले पड़ोसों में घर घर ले जाते हैं और फिर कुछ पैसे या गिफ्ट दे दिए जाते हैं। महाराष्ट्र में पोला पर्व मनाने का तरीका। Pola festival in Maharashtra. Pola के पहले दिन किसान अपने बैलों के गले एवं मुंह से रस्सी निकाल देते हैं। दूसरे दिन इसके बाद उन्हें हल्दी बेसन का लेप लगाते हैं, तेल से उनकी मालिश की जाती है। इसके बाद उन्हें गर्म पानी से अच्छे से नहलाया जाता है। अगर पास में नदी तालाब होता है तो उन्हें वहाँ ले जाकर नहलाया जाता है।
इसके बाद उन्हें बाज़ार से बनी खिचड़ी खिलाई जाती है। इसके बाद बैल को अच्छे से सजाया जाता है, उनकी सींग को कलर किया जाता है, उन्हें रंग बिरंगे कपड़े पहनाए जाते हैं, तरह तरह के जेवर, फूलों की माला उनको पहनाते हैं, शाल चढ़ाते हैं। इन सब के साथ साथ घर परिवार के सभी लोग नाच गाना करते हैं। इस दिन का मुख्य उद्देश्य ये है कि बैलों के सींग में बंधी पुरानी रस्सी को बदल कर नए तरीके से बांधा जाता है। गांव के सभी लोग एक जगह इकट्ठा होते हैं और अपने अपने पशुओं को सजा कर लाते हैं। इस दिन सबको अपनी बैलों को दिखाने का मौका मिलता है। फिर इन सब की पूजा करके पूरे गांव में ढोल नगाड़े के साथ इनका जुलूस निकाला जाता है। इस दिन घर में विशेष तरह के पकवान बनाते हैं। इस दिन पूरन पोली, गुंजिया, वेजिटेबल करी एवं पांच तरह की सब्जी मिलाकर मिक्स सब्जी बनाई जाती है। कई किसान इस दिन से अपनी अगली खेती की शुरुआत करते हैं। कई जगह इस दिन मेले भी लगाए जाते हैं। यहाँ तक कि तरह तरह की प्रतियोगिता आयोजित होती है, जैसे बोली वॉलीबॉल, रीलिंग, कबड्डी, खो खो आदि। मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ में पोला पर्व मनाने का तरीका Pola festival in MP and Chhattisgarh. Madhya Pradesh एवं छत्तीसगढ़ बहुत सी आदिवासी जाति एवं जनजातियाँ रहती हैं। यहाँ के गांव में पोला के त्यौहार को बड़े धूमधाम से मनाते हैं। यहाँ सही के बैल की जगह लकड़ी एवं लोहे के बैल की पूजा की जाती है। बैल के अलावा यहाँ लकड़ी, पीतल के घोड़े की भी पूजा की जाती है। इस दिन घोड़े बैल के साथ साथ चक्की भी पूजी जाती है। पहले के ज़माने में घोड़े बैल जीवनी को चलाने के लिए मुख्य होते थे एवं चक्की के द्वारा ही घर पर गेहूं पीसा जाता था। तरह तरह के पकवान इनको चढ़ाए जाते हैं। सेव, गुजिया, मीठे खुरमे आदि बनाए जाते हैं। घोड़े के ऊपर थैली रख कर उसमें एक पकवान रखे जाते हैं। फिर अगले दिन सुबह से ये घोड़े बैल को लेकर बच्चे मोहल्ले पड़ोस में घर घर जाते हैं और सबसे उपहार के तौर पर पैसे लेते हैं। इसके अलावा पोला के दिन मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ में गेड़ी का जुलूस निकाला जाता है। गेड़ी बांस से बांस से बनाया जाता है, जिसमें एक लंबा बांस से नीचे एक दो फीट ऊपर आड़ा करके छोटा बांस लगाया जाता है। फिर इस पर बैलेंस करके खड़े होकर चला जाता है। गेड़ी कई साइज़ की बनाई जाती है, जिसमें बच्चे बड़े सभी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता है। ये एक तरह का खेल है जो मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ का पारंपरिक खेल है। भारत के अन्य क्षेत्रों में तो इसे जानते भी नहीं होंगे। पोला का त्यौहार हर इंसान को जानवरों का सम्मान करना सिखाता है। जैसे जैसे ये त्यौहार आने लगता है, सभी लोग मेहनती किसानों को हैप्पी पोला कहकर मुबारक देने लगते हैं। एक बार फिर से बता देती हूँ, पोला फेस्टिवल जो है वो 2023 में कब मनाया जाएगा? जी हाँ, 14 सितंबर दिन गुरुवार को मनाया जाएगा और ये फेस्टिवल तीन जगह मनाया जाता है, महाराष्ट्र, एमपी, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और एक बार फिर आप लोगों को बता दूं, जानवर के सम्मान के लिए एक दिन ज़रूर निकालें। जी हाँ, और अगर आपको मेरा वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.